Hello students, welcome to Mandeep Education Academy's YouTube channel. बच्चों, Target23 ये बैच चल रहा है जिसमें NEET 2023 और JEE 2023 के एस्पिरेंट्स को फुल्लम फुल Physics की प्रिपरेशन कराई जा रही है। अपनी Physics की तैयारी के लिए आप 100% इस बैच पर रिलाई कर सकते हैं। आपको इधर से उधर किसी दूसरी और रिसोर्स में भटकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस बैच में हर lecture में एक एक चीज़ आपको डिटेल में पढ़ाई जाती है। हर एक क्वेश्चन कराया जाएगा, हर तरह का कॉन्सेप्ट कवर किया जाएगा और हर lecture के साथ डीपीपी दी जाती है। और साथ ही साथ हर lecture के साथ आप फ्री में बहुत सारी बुक्स की हार्ड कॉपीज जीत सकते हो। BM Sharma, DC Pandey, H C Verma, Pradeep, S L Arora, NCERT finger tips और भी बहुत सारी बुक्स। कैसे जीत सकते हो? जैसे ही इस video पे, इस बैच के Target23 batch के किसी भी video पे, ना सिर्फ इस video पे बल्कि किसी भी video पे, जैसे ही 50 likes कंप्लीट होते हैं, हर 50 likes पे रैंडमली एक बच्चा चूज किया जाता है उन सारे स्टूडेंट्स में से जिन्होंने इस video पे कमेंट किया होता है और उसको प्रोवाइड कर दी जाती है बुक। कौन सी बुक, नीचे डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दी हुई हैं, ठीक है। तो इस बैच में हमारा चल रहा है टॉपिक friction, जो laws of motion chapter का टॉपिक है। Laws of motion fifth chapter है क्लास इलेवेंथ का। Friction टॉपिक के अंदर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं turning of a vehicle on a horizontal circular road. क्या है ये? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां से एक टॉपिक की शुरुआत होती है बैंकिंग ऑफ रोड्स करके, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बैंकिंग ऑफ रोड्स का मेन टॉपिक अगली क्लास में उठाएंगे, उससे पहले आपको काफी कुछ पता होना चाहिए। ये भी अपने आप में एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं। क्या पढ़ना है बच्चों हमको इसमें? जैसे कोई भी कार है, स्कूटर है, साइकिल है, कुछ भी है, अगर वो एक सर्कुलर रोड पे आ जाए, मतलब जैसे ये रोड है और ये ऐसे मुड़ रही है, ठीक है, स्टाइल देख रहे हो ना आप <laughs> ड्राइंग बनाने का। ये रोड यहां से पतली है, यहां से मोटी है, नहीं, मैंने एकदम थ्री डी लुक देने की कोशिश की है। ये पीछे ऐसे रोड आके ऐसे मुड़ रही, ठीक है। और यहां पर एक कार है, फ्रंट व्यू आपको दिखाते हैं उस कार का। वो कार इस तरफ आ रही है हमारी तरफ, ये उसके दो टायर्स हैं और ये ऐसे आ रही है ऐसे, ठीक है। अब आप सोचो कि कोई भी बॉडी सर्कुलर मोशन में कब होती है। देखो ये सर्कुलर मोशन ही तो हो गया ना, जब भी टर्न लेगी किसी हॉरिजॉन्टल रोड पे, हॉरिजॉन्टल रोड मतलब जो बिल्कुल फ्लैट हो, और भी रोड्स होती हैं अभी बताते हैं। एक फ्लैट रोड पे अगर एक कार, एक स्कूटर, कोई भी व्हीकल, ट्रक, बस ऐसे टर्न लेगा, मुड़ेगा, सर्कुलर वे में मुड़ेगा, तो क्या होगा? वो क्यों मुड़ सकता है? देखो, अगर कोई बॉडी सर्कुलर मोशन कर रही है तो बिना centripetal force के तो नहीं कर सकती। अर्थ सन के अराउंड सर्कुलर मोशन में है centripetal force की वजह से। centripetal force एक रिक्वायर्ड फोर्स होती है, it is a basic requirement for circular motion. जब तक बॉडी पे, जैसे ये ऐसे सर्कल ले रही है तो इस सर्कल का सेंटर इधर हुआ, जब तक बॉडी पे सेंटर की तरफ कोई फोर्स ना लग रही हो, बॉडी जो है सर्कुलर मोशन नहीं ले सकती। अर्थ सन के अराउंड घूम रही है तो उस सर्कल का जिसमें अर्थ घूम रही है उसका सेंटर है सन, तो सन की तरफ अर्थ पे फोर्स लग रही है ना, ग्रेविटी। इलेक्ट्रॉन घूम रहा है न्यूक्लियस के अराउंड, तो उस पर भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रही है न्यूक्लियस की। सो सर्कुलर मोशन हो ही नहीं सकता बिना centripetal force के, और यहाँ पे सर्कुलर मोशन हो रहा है और हमें कोई फोर्स तो दिखाई नहीं दे रही, लेकिन यहाँ पे फोर्स है। ऐसे रोड पे जब एक गाड़ी टर्न करती है तो उसकी टर्निंग के लिए जो फोर्स रिस्पॉन्सिबल है वो है फ्रिक्शनल फोर्स। भाई देखो नेचुरल टेंडेंसी क्या है बॉडी की, बॉडी ऐसी टर्न करेगी क्यों, ऐसे जाएगी क्यों, वो तो ऐसे सीधा निकल जाएगी, स्किड मार के बाहर आ जाएगी। तो इस तरफ, इस तरफ जाने के लिए जो फोर्स उसको रोक रही है इस तरफ जाने से और हेल्प कर रही है उसकी टर्निंग लेने में, ऑब्वियसली वो उस तरफ हुई तो friction ही तो करता है ना, मोशन के अपोजिट रोकता है बॉडी को। friction जो है इसकी, इसकी टेंडेंसी क्या है, इसकी टेंडेंसी क्या है इस बॉडी की, अगर ये ऐसे आ रही है तो इसकी टेंडेंसी है बाहर निकलना, तो इसको बाहर निकलने से कौन बचा सकता है, friction, क्योंकि जिस तरफ बॉडी के मूव करने की टेंडेंसी होती है friction उसके अपोजिट लग जाता है। तो इन दोनों टायर्स को मिला के इस पे इस तरफ एक फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी जो इसको बाहर निकलने से रोकेगी, और सेंटर की तरफ, ये सेंटर है इस सर्कल का, सेंटर की तरफ ये फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करेगी और इसको centripetal force प्रोवाइड करेगी और टर्निंग में हेल्प करेगी। लेकिन इस फ्रिक्शनल फोर्स की एक मैक्सिमम लिमिट है, है ना, लिमिटिंग friction. अब क्या होता है कि ये friction है, मान लो, मान लो इसकी लिमिट है 10 न्यूटन, तो ये कार को कह रहा है, कह नहीं रहा है मतलब <laughs> कहने का तरीका है, ये कार को कह रहा है, कहेगा कौन <laughs> रोड में से निकल के कोई बोलेगा, ये कार को कह रहा है कि भैया हम तो 10 न्यूटन ही प्रोवाइड करेंगे, तो 10 न्यूटन में अगर तुम घूम सकते हो तो घूम लेना, उससे ज़्यादा अगर तुम्हें फोर्स चाहिए घूमने के लिए तो हाथ जोड़ते हैं, हमारे बस का नहीं है, रोड छोड़ के निकल जाओगे, एक्सीडेंट करवा लोगे। देखो centripetal force जो होती है, centripetal force होती है M V square upon R, है ना। एम है बॉडी का मास, आर है रेडियस ऑफ द पाथ जिसमें बॉडी घूम रही है, और वी वेलोसिटी है बॉडी की। तो अगर बॉडी ने वेलोसिटी बढ़ा दी, अगर बॉडी ने वेलोसिटी बढ़ा दी तो M V square upon R product बढ़ जाएगा और हो सकता है 10 न्यूटन से ज्यादा हो जाए, तो फिर friction इसकी मदद नहीं कर पाएगा। देखो ये रिक्वायरमेंट है, एम मास की बॉडी वी वेलोसिटी से आर रेडियस के पाथ में तभी घूम सकती है अगर उसको सेंटर की तरफ इतनी फोर्स मिले। तो अगर v बढ़ जाएगा तो ये फोर्स जो रिक्वायर्ड फोर्स है, जो जरूरी फोर्स है घूमने के लिए, वो बढ़ जाएगी। और friction कह रहा है भैया हम तो 10 ही हैं, हम तो नहीं बढ़ा सकते, तो फिर बॉडी टर्न नहीं ले पाएगी। तो ऐसा होता है ना, ज्यादा स्पीड्स में, ज्यादा स्पीड में जब कोई टर्न लेने की कोशिश करता है तो टर्न नहीं ले पाता है, स्किड मार के रोड छोड़ के बाहर निकल जाता है। हिल्स वगैरह पे तो ज्यादातर एक्सीडेंट हैं वो इसी वजह से होते हैं। अब वहां पे शार्प टर्निंग्स हैं, अब आते हैं एकदम हीरोपंती में लोग गाड़ी चलाते हुए स्पीड से मोड़ने की कोशिश करते हैं, गाड़ी मुड़ती नहीं, सीधा खाई में गिर जाते हैं, है ना। तो कम कम स्पीड से मोड़ो, ठीक है। और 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 एक एक और साइंटिफिक बात यहां से पता चल रही है कि अगर आर कम होता है तो और मुश्किल होता है ज्यादा स्पीड से मोड़ना, क्योंकि आर कम हो जाएगा, रेडियस ऑफ द पाथ कम हो जाएगा, नैरो पाथ होगा, तो भी क्या होगा, इसका डिनोमिनेटर कम हो गया ना, तब भी रिक्वायर्ड फोर्स ज्यादा हो जाएगी और friction प्रोवाइड नहीं कर पाता। friction की एक लिमिट है कि मैं इतने तक ही तुमको रोक सकता हूं, हेल्प कर सकता हूं मुड़ने की, इससे ज्यादा मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता। तो फ्रिक्शनल की जो फ्रिक्शनल फोर्स की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो होती है म्यू एस इंटू एन, और centripetal force जो है that is M V square upon R. इतनी चाहिए, इतनी दे सकता है maximum. So for safe turning जितनी वो दे सकता है वो चाहिए से ज्यादा होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए, इतनी फोर्स वो दे सकता है, सॉरी इतनी फोर्स वो दे सकता है। ये दस है तो ये दस से कम ही होनी चाहिए ना, दस से ये ज्यादा होगी तो ये घूम नहीं पाएगी और स्किड मार के बाहर निकल जाएगी। समझ में आई बात? सो, अब अब देखो एम जी और एन, वर्टिकली तो कोई मोशन नहीं हो, चलो चल के जा रही है गाड़ी, नहीं ना, तो म्यू एस एन की जगह क्या रख देंगे हम, एम जी। रखते ही आ रहे हैं हर क्वेश्चन में, कोई नई चीज तो है नहीं। M V square upon R, M से एम कट गया, तो हम निकालना चाहते हैं वी की limit, V square less than equal to mu R G और v is less than equal to under root mu R G. ये है सेफ्टी लिमिट वेलोसिटी की, कि मैक्सिमम आप इतनी वेलोसिटी से टर्न कर सकते हो, इससे ज्यादा वेलोसिटी से टर्न करोगे तो स्किड मार जाएगी गाड़ी और एक्सीडेंट हो जाएगा, रोड छोड़ के बाहर निकल जाओगे, ठीक। तो वी मैक्स की वैल्यू यहां से हमको मिल सकती है, वी मैक्स, वी मैक्स कितना हो गया, under root mu R G. V max क्या हो गया, under root mu R G. समझ में आई बात? ओके ठीक है। सो, अब <laughs> अब देखो अगर कोई अगर कोई गाड़ी लेके आ रहा हो तो पहले तो वो आए टर्न पे, रेडियस जब मतलब रोड मुड़ने लगे तो सबसे पहले गाड़ी से उतरे, कॉपी पेन लेके ये कैलकुलेशन करे, म्यू इतना है, म्यू कहाँ से पता चलेगा, चलो उसको बताओ म्यू पता भी लग गया, म्यू इतना है, आर इतना है, जी इतना है, रूट निकाले, अच्छा इतनी स्पीड से टर्न कर सकता हूँ, फिर गाड़ी में बैठे और चले। ऐसा तो भैया काम खराब हो जाएगा, है ना।
लेकिन इससे यही पता लगता है कि कम स्पीड से चलोगे तो सेफ रहोगे, बट friction पे रिलाई करना एक सेफ टर्निंग के लिए it is it is somewhat dangerous, risky है थोड़ा, सिर्फ friction पे रिलाई करना सेफ टर्निंग के लिए। अब friction का क्या भरोसा, बारिश आ गई, तेल गिर गया सड़क पे, आगे टैंकर जा रहा था तेल वाला, वो पलट गया, friction कम हो गया। अब friction जो पहले 10 न्यूटन प्रोवाइड कर पा रहा था, अब वो कह रहा 10 भी नहीं करेंगे, अब तो 5 करेंगे, संभल खुद। और फिर तेल वाली सड़क पे गाड़ी निकल गई, बंदा सोचा यार कल तो मैंने मोड़ ली थी इतनी स्पीड। अब friction पे रिस्की है ना, friction पे जो मामला है वो रिस्की है। तो हमने क्या किया, centripetal force ही तो देनी है, तो centripetal force देने के लिए कोई और फोर्स भी ले आओ ना इस तरफ, कुछ ऐसा डिजाइन ही बना दो रोड का कि इस तरफ एक और फोर्स भी मिल जाए। तो हम क्या करते हैं, रोड की आउटर एज को एलिवेट कर देते हैं ऐसे, तो वही जो नॉर्मल रिएक्शन है वो ऐसे लगने लगता है, तो उसका एक कंपोनेंट इधर मिल जाता है। नहीं समझे, ये रोड को एलिवेट कर दिया, ऐसे नहीं है रोड, ये जो इधर से आ रही है ऐसे, तो जो नॉर्मल रिएक्शन था वो ऐसे लगेगा, तो इधर इसका एक कंपोनेंट मिल जाएगा जो friction की मदद कर देगा centripetal force प्रोवाइड करने में। इसलिए जो रोड ऐसी मुड़ती हैं वो आउटर एज उनकी उठी हुई होती है। नॉर्मल रोड्स पे तो आपको ये थोड़ा मुश्किल है दिखना, क्योंकि आउटर एज कोई 50 डिग्री पे नहीं उठी होती, आधा डिग्री पे, एक डिग्री पे उठी होती है, तो वो नेकेड आई से देखना थोड़ा मुश्किल है, और माइक्रोस्कोप से नहीं देखना, मतलब नेकेड आई से मुश्किल है ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि माइक्रोस्कोप से देखो। सो, जो रेसिंग ट्रैक्स होते हैं, हाईवेज वगैरह होते हैं, जहाँ स्पीड लिमिट ज़्यादा होती है तो वहाँ पे उठानी भी ज़्यादा पड़ती है ना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स इधर मिले और सेफ टर्निंग हो सके। सो दिस आउटर एज उठाना of the roads is called banking of roads. यही हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको नेक्स्ट लेक्चर में हम उठाने वाले हैं डिटेल में, अभी इसी पे टिक जाएं। सो मैक्सिमम, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इसको याद रखो, maximum velocity for safe turning on an unbanked road. Unbanked मतलब parallel, horizontal, that is under root mu R G. For example एक रोड है जिसका म्यू है 0.2 और रेडियस है 10 मीटर और जी ले लो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो उसमें मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी हो सकती है सेफ टर्निंग की, वो हो सकती है अंडर रूट 0.2 इंटू 10 इंटू 10, यानी कि 100 into two, two hundred twenty, root twenty, root twenty मतलब four into five, two root five metre per second, है ना। Two root five metre per second की ज्यादा से ज्यादा स्पीड से अगर कोई इस रोड पे टर्न करेगा तो वो स्किड मार जाएगा, उसकी जो गड्डी है वो स्किड मार जाएगी, ठीक है। तो उसमें क्वेश्चन में वैल्यू दे, दी हो सकती है कि बताओ इतनी स्पीड पे स्लिप करेगा या इतनी स्पीड पे करेगा, कैसे मैं बताता हूं। जैसे एक और क्वेश्चन अगर हम उठाते हैं, मान लो रोड पे friction है 0.1, ठीक है। और याद रखना ये म्यू जो है वो म्यू एस है, क्योंकि मैक्सिमम फोर्स, अच्छा यहाँ पे म्यू एस मैंने लिखा ही हुआ ना, यहाँ हटा दिया तो ये म्यू एस है, तो म्यू एस दिया हुआ है 0.1, radius of the path is suppose 100 metre और जी है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब वी मैक्स जो है वो हमारा आ गया mu R G, mu R G, तो ये आएगा 10 metre per second. So safe limit क्या है, 10 मीटर पर सेकंड। तो ऐसे क्वेश्चन में ये पूछा होता है कि बताओ इस रोड पे अगर एक कार 12 मीटर पर सेकंड से टर्न करेगी तो टर्न कर पाएगी या स्किड कर जाएगी, तो 12 मीटर पर सेकंड से तो स्किड कर जाएगी। और दूसरे पार्ट में सपोज पूछा है कि 8 मीटर पर सेकंड से कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, तो 8 मीटर पर सेकंड से तो कर लेगी, है ना, 8 मीटर पर सेकंड से कर लेगी, 10 है ना मैक्सिमम, 10, 10 तक friction संभाल लेगा, 10 के बाद friction क्या था हमारे बस का ना है, ठीक। So this is the turning of vehicle on a horizontal circular road. Friction के बहुत सारे एप्लीकेशन है रियल लाइफ में, उसमें से एक एप्लीकेशन ये है। पूरा friction पढ़ाने के बाद वो एप्लीकेशन मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या इंपॉर्टेंस है friction की और कहां कहां पे नुकसान है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। इसकी वर्कशीट अभी नहीं दे रहा हूं क्योंकि बैंकिंग ऑफ रोड्स पढ़ाने के बाद कंबाइंड क्वेश्चंस उस पर आते हैं, उसकी वर्कशीट दूंगा। बैंकिंग ऑफ रोड्स आपको पढ़ाया जाएगा मंडे को, मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लास होती है 9 बजे। आज फ्राइडे है, ये लेक्चर अपलोड कर दिया है, अगला लेक्चर आपको मंडे को मिलेगा। तो इस लेक्चर के थ्रू भी आप बहुत सारी बुक्स जीत सकते हैं, बता दिया आपको कैसे, तो ट्राई करते रहिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। All the very best.